10 से लेकर के 25 अप्रैल तक ये राशियाँ रहेंगी सबसे महाभाग्यशाली, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली। जी हाँ, आखिर ऐसा कंटेंट मैंने क्यों बताया? महाशक्तिशाली, भाग्यशाली हर व्यक्ति होना चाहता है। ज्योतिष में ग्रह योगी ऐसे चल रहे हैं अभी, कुछ ग्रह तो बहुत बुरे चल रहे हैं, कुछ ग्रह स्थितियाँ राशियों के अनुसार बड़ी अच्छी चल रही हैं। अब आखिर वो कौन सी राशियाँ हैं जिनके लिए एक्सीलेंट रिजल्ट मिलेगा, जिनको धन की आवक का योग बनेगा, जिनके काम थ्रू आउट होते रहेंगे, क्लियर कट होते रहेंगे, बिना रुकावट के साथ में होंगे, ये मैं आज आपको बहुत डिटेल के अंदर समझाऊंगा। पर मैं आपसे उम्मीद तो रखूंगा कि आप वीडियो को पूरी सुनेंगे। मैं आपसे ये उम्मीद भी रखूंगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करेंगे, बेल आइकन को बटन को भी दबाएंगे। ज्योतिष एक प्रॉपर शास्त्र है, विज्ञान है, समझने की आवश्यकता है। मैं आज आपको अपनी वीडियो के माध्यम से समझाना चाहता हूं कि कुछ ही राशियां ऐसी हैं जिन पर विशेष कृपा ग्रहों के रूप में होगी। नीच भंग राजयोग ऑलरेडी चल ही रहा है और इस टाइम पीरियड में तो चल ही रहा है, 10 से 25 के बीच में तो है ही, 100% है। और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण किसको इस नीच भंग राजयोग का फल मिलेगा और आखिर क्यों ये राशि इतनी इंपॉर्टेंट हो रही है, तो आइए जानते हैं, शुरुआत करते हैं। प्रणाम स्वीकार करिए, मैं हूं manvender rawat. सबसे पहले नंबर पर सर्वश्रेष्ठ राशि की कैटेगरी में आपसे बात करना चाहता हूं वृषभ की। जी हां, वृषभ राशि के जो स्वामी ग्रह होते हैं वो स्वयं शुक्रदेव हैं, दैत्य गुरु हैं, उच्च के हैं, लाभ के घर पर उच्च के हैं, ऐश्वर्य सुख संपत्ति के घर में हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के घर में हैं, विदेश यात्रा के घर में हैं, बड़े भाई के घर में हैं और तमाम प्रकार की संपदा देने वाले घर में हैं। इसके अलावा नीच भंग राजयोग बुध के लिए भी बना करके बैठे हुए हैं, यानी कि एक हाथ में रोटी नहीं है, दोनों हाथों में रोटियां आपके रखी हुई हैं। एक तो खुद राशि के स्वामी ने रख दी, कहा कि भाई मेरे से ले लो, मैं देना चाहता हूं, और दूसरी रख दी खुद बुध ने। अब बुध ने कहा कि भाई आपके पास क्या है, आप भी बता दो, आप क्या देने के लिए आए हो। तो बुध ने कहा कि भाई मैं जो देने आया हूं ना, उसकी तो हर किसी को जरूरत है, क्या देने आए हो? तो वृषभ राशि वालों के लिए पहले नंबर पर मैंने इसलिए रखा कि आपके धन के स्वामी और आपके फिफ्थ हाउस के उन्नति संतान के स्वामी बुध लाभ के प्रॉफिट के घर में इलेवेंथ हाउस में बैठे हुए हैं और वो भी शुक्र के साथ में। तो ये नीच भंग राजयोग जो बनाए, ये जो मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग बनाए, और ये वृषभ राशि वालों के लिए सबसे ज्यादा अति भाग्यशाली महाशक्तिशाली दिखाई पड़ता है। और क्या क्या चीज़ें मिल सकती हैं, तो इसलिए पॉइंट वाइज समझिए। सबसे पहला पॉइंट ये कहता है कि आपके जो आय के संसाधन हैं उसमें बढ़ोतरी होगी। दूसरा ये कहता है कि धन के संग्रह आपके होंगे। तीसरा पॉइंट कहता है कि पारिवारिक सुख आपको प्राप्त होगा। चौथा पॉइंट ये कहता है कि कुटुंब का सुख आपको प्राप्त होगा। पांचवा पॉइंट ये कहता है कि आपको खाद्य पदार्थों की आपूर्ति होगी। इसके अलावा शरीर के दाहिने हिस्से में या दाहिनी आंख में कोई कष्ट चल रहा है तो उसमें एक निजात मिलेगा। त्वचा संबंधी रोग चल रहे हैं तो उसमें भी आपको एक रिलीफ मिलेगा। और इस प्रकार की मतलब चेहरे की रूप खूबसूरती वो आपकी बढ़ेगी। ऐसे ग्रह योग मुझे आपकी राशि में बनते हुए नजर आ रहे हैं। संतान से रिलेटेड कष्ट दूर होगा। महाशक्तिशाली इसलिए बोला है क्योंकि इनके साथ सूर्य भी आकर के बैठ जाएंगे तेरह तारीख की रात को, तो सूर्य का बल भी इनको प्राप्त होगा। यानी कि आपके व्यक्तित्व के लिए, आपके मान सम्मान के लिए, आपके प्रॉफिट के लिए, बड़े भाई से सहयोग के लिए, धन के लिए, एजुकेशन के लिए बहुत अच्छा है ये। बस मेहनत आपकी चलेगी, कर्म तो आपको करना पड़ेगा। इसलिए मैंने बताया कि सबसे बेस्ट रिजल्ट आपको मिलते हुए नजर आ रहे हैं। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं इसके बाद दूसरे नंबर पर मिथुन राशि के विषय में। आखिर मिथुन राशि को मैं इसलिए यहां पर ले रहा हूं आज आ, क्योंकि देखिए, एक तो आपकी राशि के लॉर्ड हैं। राशि का लॉर्ड का मतलब है कि जिसके पास आपका जीवन आया, और साथ में आपकी सुख सुविधाओं के भी लॉर्ड हैं। तो फोर्थ हाउस बेसिकली ज्योतिष के अंदर जो रिप्रेजेंट करता है वो सुख दुख को करता है, भूमि को, जायदाद को, गाय भैंस आदि यानी कि पशुपालन चौपाए को, वस्त्र आभूषण का, कार स्कूटर वाहन, प्रॉपर्टी को, उदारता को, परोपकार को, माँ के सुख को, है ना, गृह खेत को, इसके अलावा राजनीति को, जनता के प्रेम को, कुएं तालाब नदियाँ, ऐसी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, यश वैभव को करता है। इसके अलावा जो भोग्य पदार्थ होते हैं इस दुनिया में, जिनका हम बेसिकली हम भोग्य चीज़ों के लिए ही तो ज़्यादा भागते हैं, सुख सुविधाओं के लिए, ऐश्वर्य के लिए, ऐसी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। जो औषधि रसायन होते हैं ऐसी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ पर राहु के साथ में शुक्र रहेंगे, राहु के साथ में बुध रहेंगे, तो आपको रसायन में, रिसर्च में, फोटोग्राफी में, जासूसी में, जितना भी खोजी कार्य है उससे रिलेटेड, और साथ में मान सम्मान, व्यक्तित्व, प्रॉपर्टी इत्यादि का सुख प्राप्त होना, ऐसी चीज़ें आपको बहुत शुभ रूप में मिलती नजर आ रही हैं। और एक चीज़ और बता देता हूँ, तेरह तारीख की रात के बाद से आपको और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलते नजर आ रहे हैं। और शुक्र ग्रह नीच भंग और साथ में मालव्य महापुरुष राजयोग बना करके बैठे हुए हैं कैरियर के घर में। जॉब में कोई विशेष सफलता मिलेगी, गवर्नमेंट जॉब में कोई विशेष सफलता मिलेगी। इसके अलावा आपकी बुद्धि उन्नति के, संतान के स्वामी होकर के कैरियर के घर में शुक्र उच्च हुए हैं, इसका मतलब आपकी एजुकेशन के साथ कर्म, सरकारी नौकरी, नौकरी आपकी बन रही है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में नौकरी ढूंढ रहे हैं तो इस नीच भंग में, इस मालव्य महापुरुष राजयोग में आपको वो सब भी प्राप्त हो सकता है। ऐसा ग्रह स्थिति मुझे इशारा करती हुई नजर आ रही है। यानी कि बहुत महत्वपूर्ण रिजल्ट हुआ आपके लिए जो मैंने अभी आपको बताया। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं तीसरे नंबर पर कौन सी रहेगी जो भाग्यशाली राशि की कैटेगरी में रहेगी, और मुझे बताते हुए बड़ा गौरव महसूस हो रहा है और बड़ी प्रसन्नता हो रही है कि राशि का नाम है कन्या। कन्या राशि वालों, आपको लिटरली कह देना चाहता हूं कि 10 से 25 अप्रैल के बीच में आपको बहुत अच्छे लाभ मिल सकते हैं और उसका सबसे बड़ा कारण है कि आपके भाग्येश और साथ में आपका धन, पैसा, परिवार शुक्र ग्रह मालव्य राजयोग बनाकर के आपके सेवंथ हाउस पत्नी के घर में रहेंगे और इसी घर में बुध का नीच भंग राजयोग और बुध स्वयं आपकी राशि के लॉर्ड हैं, आपके कैरियर के लॉर्ड हैं, आपकी आजीविका के संसाधनों के लॉर्ड हैं, आपके व्यक्तित्व के लॉर्ड हैं, आपके धन संग्रह के स्वामी शुक्र हैं और आपके राज्य में प्रतिष्ठा बढ़ेगी। इसके अलावा सरकारी क्षेत्र से लाभ मिलेगा, विदेश यात्रा का अवसर प्राप्त होगा, उन्नति के अवसर बहुत अच्छे मिलते नजर आ रहे हैं। यानी कि आपके लिए नेगेटिव कम है बताने के लिए और आपको बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे तेरह तारीख के बाद, क्योंकि सूर्य का राशि परिवर्तन हो जाएगा, सूर्य भी आगे निकल जाएंगे, फिर चलेगी बुध की, शुक्र की और आ, अपना राहु की एक प्रॉपर मोनोपोली, तीन मित्र ग्रहों की, ये तीनों ही मिलकर के आपको आबाद करेंगे। इसलिए मैंने लिखा सबसे भाग्यशाली और सबसे शक्तिशाली, महाशक्तिशाली राशियों की कैटेगरी में आप मुझे नजर आ रहे हैं। मेहनत तो देखो करनी ही पड़ती है, हम तो एक राह दिखा सकते हैं, वो तो हम सबको दिखाते हैं, समय समय पे दिखाते हैं। अब आगे, इससे आगे तो देखो आप ही का सिस्टम चलेगा कि आप कितनी मेहनत करते हैं, आप कितना चीज़ों को सीरियसली लेते हैं। अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा नेक्स्ट राशि के विषय में, और ये राशि पर अभी फ़िलहाल शनि का प्रभाव चल रहा है और राशि का नाम है कुंभ। साढ़े साती तो चल रही है, पीक में चल रही है, पर kumbh rashi वालों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि ये नीच भंग राजयोग आपके पैसे के ही प्रॉपर घर में बन रहा है और बुध के पास आपके फिफ्थ हाउस की लॉर्ड है, लॉर्डशिप है। और मैं आपको कई बार, एक नहीं कम से कम ये हजारों वीडियोस में बता चुका हूं कि फिफ्थ हाउस त्रिकोण का होता है, सबसे इंपॉर्टेंट हाउस होता है और इसका स्वामी शुभ ग्रह हो तो अच्छे रिजल्ट देता है। तो शुभ ग्रह बुध है इसका लॉर्ड, नीच भंग पैसे के घर पर बनाया है तो यानी कि आर्थिक सुख समृद्धि बनेगी। और शुक्र ग्रह ने बनाया है केंद्र त्रिकोण राजयोग, ये राजयोग भी बड़ा उत्तम और लाभकारी होता है। तो मैं कह सकता हूं कि भाग्य के लिए बहुत अच्छा है, मालव्य महापुरुष राजयोग भी बना हुआ। हाँ, ये जरूर बोलूंगा, गुस्सा नियंत्रण बढ़ना ये सब तो व्यवहार हैं, पर इसके रीज़न दूसरे और ग्रह हैं। पर आज मैं क्योंकि शुक्र और बुध से ही रिलेटेड ज़्यादा बात कर रहा हूँ, तो मैं और मंगल की, शनि की, केतु की, गुरु की, शुक्र, मैं इन इन सब ग्रहों की बात आज नहीं करूंगा। अगर इनकी बात करूंगा तो फल कुछ और हो जाएगा, क्योंकि वो दूसरे भाव में बैठे हैं तो उन भावों के फल में कमी कर रहे हैं, तो मैं वहाँ नहीं छेड़ रहा अभी उन चीज़ों को। मैं बेसिकली आपको बता रहा हूँ कि महाशक्तिशाली योग आपको पैसे के पॉइंट ऑफ व्यू से बनता हुआ नजर आ रहा है और तेरह तारीख की रात के बाद से ये योग और ज़्यादा एक्टिवेट हो जाएगा और पच्चीस अप्रैल तक ग्रह स्थिति बड़ी अनुकूल रहेगी। ये है वो राशियां जिनके बारे में मैंने ये आपसे चर्चा करी। कुंडली बनवाने के लिए, दिखाने के लिए, पूजा पाठ के लिए, रत्न के लिए संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।